नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो आज के वीडियो में देखने वाले ऐसे स्टॉक के बारे में जिसने लगभग तीन से चार दिन से पिछले पूरे बाजार को हिला दिया। आपने देखा रहेगा Birla Tyres की ट्रेडिंग बंद की गई है, तो बहुत ही बड़ा झटका दिया था शेयर होल्डर को। तो उसके ऊपर लगभग दो से तीन बड़े अपडेट है। उसके बाद 20 June को एक बड़ा धमाका हो सकता है, शेयर होल्डर को यहाँ पे वापस से राहत मिल सकती है। तो ऐसा क्या होने वाला है इस वीडियो में पूरे डिटेल में देखने वाले, पूरा वीडियो को अंत तक जरूर देखें। लेकिन उससे पहले बिग डिस्क्लेमर, कोई भी स्टॉक लेते तो खुद का स्टडी ज़रूर कीजिए। देखिए ऐसे जो stocks रहते हैं बहुत ही रिस्की रहते हैं, तो यहाँ पे खुद का स्टडी करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता रहेगा Birla Tyres की ऐसी हालत क्यों हो गई। उन्होंने Birla Tyres ने एसआरएफ ग्रुप से यहाँ पे कुछ मटेरियल लिया था जो टायर्स बनाने के लिए लगता है। तो एसआरएफ ग्रुप ने लगभग 10 करोड़ का यहाँ पे मटेरियल दिया था। किसको दिया था? Birla Tyres को। तो यहाँ पे इनको जो जो एसआरएफ ग्रुप को यहाँ पे पैसा वापस मिला नहीं, तो एसआरएफ कंपनी ने क्या किया, जो प्रिंसिपल पे ऊपर जो रहता है इंटरेस्ट लगाया, तो लगभग 15 करोड़ के आसपास उनका जो पैसा हो गया। तो 15 करोड़ जो एसआरएफ ग्रुप को टाइम पे मिला नहीं, तो एसआरएफ ग्रुप को चली गई एनसीएलटी में। तो एनसीएलटी ने बीच में ये बोला कि जो Birla Tyres है इनको इंसॉल्वेंट किया जाए। इंसॉल्वेंट मतलब क्या, पूरी कंपनी बंद करने के लिए यहाँ पे बोला था एनसीएलटी ने। तो इसकी वजह से Birla Tyres की ये हालत हो गई। तो एग्जैक्टली आप लोग देख सकते हैं अभी क्या हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो Birla Tyres की जो स्टेटस है अभी आईआरपी स्टेज वन में। तो इसकी वजह से जो ट्रेडिंग है इसका बंद किया है। देखिए ट्रेडिंग बंद किया मतलब क्या है, अभी तक थोड़े दिन के लिए suspend किया गया ट्रेडिंग। डायरेक्ट कंपनी अभी तो मार्केट से delist नहीं हुई, तो आपको एक थोड़ी बहुत राहत मिली है। अभी आगे जाके इसका जो ट्रेडिंग है चालू होने वाला है। मैं आपको एग्जैक्टली डेट भी बता देता हूँ कौन से डेट पे यहाँ पे Birla Tyres का ट्रेडिंग वापस से चालू हो सकता है। आईआरपी स्टेज वन मतलब इंसॉल्वेंसी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस करके रहती है। कोई भी कंपनी अगर अपना पैसा डिफ़ॉल्ट करते, कर्जा डिफ़ॉल्ट करते, जो भी कॉक एक्सचेंजेस और SEBI क्या करते, इसका ट्रेडिंग बंद करते कुछ दिनों के लिए। देखिए जो पहला अपडेट आप लोग देख सकते हैं, थर्ड June को यहाँ पे एक मीटिंग हुई थी। किनके किनके बीच में मीटिंग हुई थी? कॉक यानी कमेटी ऑफ क्रेडिटर, जो भी बैंक्स लेंडर्स, जो भी बड़े बड़े प्लेयर्स रहते जिन्होंने Birla Tyres को यहाँ पे कर्जा दिया था, उनकी मीटिंग हुई थी। तो यहाँ पे उसका जो आउटकम है आगे जाके आ सकता है। देखिए ऐसे केस में क्या किया जाता है, एनसीएलटी जो रहती है यहाँ पे Birla Tyres को बचाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अगर कोई कंपनी बंद हो जाती है तो इसका जो इम्पैक्ट है बहुत बड़ा होता है Stock Market, पूरे कंपनी के ऊपर, पूरे वर्कर्स भी यहाँ पे मतलब उनके जॉब जा सकते हैं। तो सबसे पहले जो प्रायोरिटी प्रायोरिटी रहती है यहाँ पे Birla Tyres को बचाने की कोशिश की जाती है। ये तो होगा पहला अपडेट, इसका आउटकम क्या आता है आगे जाके देख सकते हैं। जो दूसरा यहाँ पे जो अपडेट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसे कि जो 18 June को यहाँ पे एक मीटिंग होने वाली है Birla Tyres की। तो यहाँ पे मीटिंग में देखना पड़ेगा कि जो एजीएम होने वाला है, मतलब बहुत ही बड़ा मीटिंग रहता है, एनुअल General Meeting होने वाला है, तो साल में एक ही बार होता है। तो जो इस मीटिंग में जो Birla Tyres कंपनी है इनका जो मेन फोकस क्या रहेगा, जैसे कि कंपनी को बचाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। उसके बाद जो 15 करोड़ से जो एसआरएफ कंपनी का, वो देने की ज़रूर कोशिश की जाएगी इस मीटिंग में। यहाँ पे बड़े बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग होने वाला है एजीएम करके 18 June को। तो यहाँ पे देखते हैं कि क्या आउटपुट आता है, क्या कंपनी बचा पाती है खुद को कि नहीं। ये तो हो गया दूसरा यहाँ पे अपडेट। तीसरा बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट देख लेते हैं कौन सा अपडेट है। सबसे लास्ट और बहुत बड़ा अपडेट, जैसे कि आप लोगों को पता रहेगा, बहुत सारे लोग Birla Tyres के स्टॉक में अटक गए हायर लेवल पे। तो उनका क्वेश्चन ये रहेगा कि इसका ट्रेडिंग कब चालू होगा, कब वो बाय और सेल कर सकते हैं Birla Tyres के शेयर्स। देखिए आप लोगों को पता रहेगा एजीएम कब है, सैटरडे को 18 June को। तो उसके बाद क्या होगा, एक दिन के बाद वहाँ पे बड़े बड़े फैसले आ सकते हैं, तो इसका जो आउटकम बाहर आ सकता है। तो 19 June को वैसे भी संडे बाज़ार बंद रहेगा, जैसे ही मंडे आएगा ट्वेंटी June को तो यहाँ पे बाज़ार खुलेगा। तो मैं भी यहाँ पे 20 June को ट्रेडिंग वापस से चालू हो सकते हैं और कोई भी स्टॉक जो होल्डर है वो बाय और सेल कर सकते हैं कि मंडे के दिन। देखिए मैं टेंटेटिव डेट बता रहा हूँ, डायरेक्ट एक साथ फिक्स नहीं कि ऐसा ही होगा, कि आगे जाके देखना पड़ेगा मंडे वापस से ट्रेडिंग चालू हो सकता है जो 20 June को। तो बहुत ही बड़ा यहाँ पे फैसला आ सकता है एजी के एजीएम में। तो आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आप बहुत ही प्रॉफिट में रहेंगे या फिर प्रॉफिट में रहेंगे थोड़े बहुत तो, तो थोड़ा बहुत स्टॉक बेच सकते हैं। देखिए अभी तो फिलहाल बहुत ही रिस्की कंपनी है, देखा जाए तो जो कंपनी के पास 15 करोड़ देने के लिए नहीं है, तो ऐसे कंपनी में अगर इन्वेस्टमेंट करने है तो आपके ऊपर डिपेंड रहेगा इसमें इन्वेस्टमेंट करना है कि नहीं करना है, क्योंकि ऐसे कंपनी जो रहते हैं बहुत ही रिस्की रहते हैं। देखिए एनसीएलटी से सक्सेसफुली कंपनी बाहर आती है तो यहाँ पे स्टॉक में बहुत बड़ी उछाल आ सकते हैं, क्योंकि जो ऑपरेटर रहते हैं ऐसे स्टॉक को बहुत ज़्यादा भगाते हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी पहचाने, कितना पैसा आप रिस्क में डालने के लिए तैयार है उतना ही लगे, लेकिन खुद का स्टडी ज़रूर कीजिए, ऐसे स्टॉक बहुत ही रिस्की रहते हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ऐसे स्टॉक में कभी भी जाना नहीं चाहिए, बहुत ही बड़ा लेसन है आपके लिए, क्योंकि जिस कंपनी के पास 15 करोड़ नहीं देने के लिए अपने बैंक से फिर लेंडर्स, वो कंपनी आगे फ्यूचर में क्या बिजनेस करने वाले। और जो दूसरी बात देखिए, ऐसे जो कंपनी रहते हैं अगर सक्सेसफुली बाहर आती है तो स्टॉक लगातार 8 रुपये से नॉन स्टॉप 50-60 रुपये तक भी जा सकता है। ऐसा हुआ है, बहुत सारी कंपनी के साथ होता है, जो भी कंपनी एनसीएलटी से बाहर आती है। तो देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। लेकिन जो मुझे लग रहा है जो यहाँ पे अभी तो फिलहाल कंपनी मार्केट से delist नहीं होगी, क्योंकि सिर्फ 15 करोड़ का कर्ज है, तो कुछ ना कुछ यहाँ पे वो कर्जे का यहाँ पे तैयारी करके बैठे रहेंगे कैसे इसके 15 करोड़ को देना है एसआरएफ ग्रुप को। तो देख लेते हैं क्या आउटकम आता है 18 June को। यही तो था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।